नमस्कार, Manu Delsaria classes में स्वागत है आपका। आज हम पढ़ेंगे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और चारित्रिक विकास के बारे में। ये फर्स्ट ग्रेड का जो अपना जो टॉपिक चल रहा था ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, उसका पार्ट है। तो उसमें देखो, इसमें से क्वेश्चन भी आता है, इतना आसान भी है कि आपको आराम से एक बार पढ़ोगे तो ही याद हो जाएगा। तो देखो, इसको आराम से पढ़ते हैं कि भार में और लंबाई में और वजन में देखो कितना कितना परिवर्तन आता है, वो है इसमें। तो भार में देखो क्या परिवर्तन होता है कि बालक और बालिका जब जन्म लेते हैं तो बालिका का भार थोड़ा सा कम रहता है और बालक का बालिका से थोड़ा ज़्यादा होता है। तो भार देखो, भार कितना है जन्म के समय सात पॉइंट पंद्रह पाउंड होता है बालक का और बालिका का है सात पॉइंट तेरह पाउंड। यानी कि बालक का क्या है इसमें ज़्यादा ज़्यादा रहता है जन्म के समय और बालिका का क्या रहता है, कम रहता है। तो शैशव अवस्था में आपको पता लग गया कि बालिका का भार कम रहता है। तो किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि शैशव अवस्था में बालक का भार और बालिका के भार में क्या अंतर रहता है। तो बालिका का भार कम, बालक का ज़्यादा होगा, बालिका का कम होगा। किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि बालक का तो ज़्यादा रहता है जन्म के समय और बालिका का थोड़ा कम रहता है। बाल्यावस्था में देखो इनका भार क्या हो गया, लगभग समान हो गया, यानी दोनों का सब भार क्या हो गया, समान हो गया। किशोर अवस्था में वापस बालक की क्या होगी, वेट बढ़ेगा, यानी बालक का भार ज़्यादा और बालिका का भार कम। उसी प्रकार से देखो लंबाई में क्या परिवर्तन रहता है कि जो बालक जन्म लेता है तो उसमें बालिका की, बालिका से ज़्यादा उसकी क्या होती है, लंबाई होती है। तो देखो बालक की लंबाई जन्म, जब बालक जन्म लेता है तो उसकी लंबाई इक्यावन पॉइंट पच्चीस सेंटीमीटर है, जबकि बालिका की कितनी रहती है, लगभग है ये टोटल लगभग। तो इसी में से अगर पूछा जाता है आपको पौंड में तो सत्रह पॉइंट पंद्रह पौंड तो उसका भार है बालक का, और बालिका का सात पॉइंट तेरह पौंड बालिका का भार है। और उसी प्रकार से लंबाई में बालक का लगभग लंबाई रहती है इक्यावन पॉइंट पच्चीस सेंटीमीटर के आसपास और बालिका की लंबाई है पचास पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर के आसपास। यानी कि इसमें भी क्या है, जब बच्चा जन्म लेता है तो बालक थोड़ा लंबा रहता है बालिका से। बाल्यावस्था में क्या होती है, लड़की लंबी हो जाती है, बालक की तो रह गई सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, जबकि बालिका की देखो दस सेंटीमीटर हो गई। यानी कि इसमें क्या है, बालिका लंबी है, बालिका की लंबाई से ज़्यादा होती है बालक से। किशोरावस्था में देखो आते आते किशोरावस्था में पंद्रह वर्ष की उम्र में तो क्या होगी, बालक और बालिकाओं की, किशोर और किशोरी की लंबाई कितनी हो गई, हो जाएगी, दोनों की समान है। लेकिन अठारह वर्ष की उम्र में क्या हुआ, बालक की वापस लंबाई बढ़ती है, छः से लेकर सात सेंटीमीटर बालक की लंबाई क्या हो जाती है, बालिका से ज़्यादा हो जाती है। और ये माना जाता है कि लगभग सोलह वर्ष तक की उम्र, उम्र आते आते जब किशोरी हो होती है वो अपनी प्राप्त लंबाई कर लेती, प्राप्त कर लेती है, यानी हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट ये सोलह वर्ष की उम्र में ही प्राप्त कर लेती है। हालांकि बढ़ती है अठारह वर्ष के बाद भी धीरे धीरे बढ़ती रहती है, लेकिन सोलह वर्ष तक पर्याप्त मानी जाती है कि इसमें इसने अपनी लंबाई कितनी ले, ले ली है, नाइन्टी परसेंट लंबाई प्राप्त कर ली है। अब देखो उसी प्रकार से सिर और मस्तिष्क में क्या क्या चेंज होती है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है। जब बच्चा जन्म लेता है तब उस उसमें सिर या मस्तिष्क है उसका भार तीन सौ पचास ग्राम रहता है, यानी कि शरीर के अनुपात से ज़्यादा रहता है सिर या मस्तिष्क का भार।
दो वर्ष में कितना हो जाता है? दो गुना हो जाता है। ये आपको याद रखने हैं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि जन्म के समय सिर या मस्तिष्क का भार कितना होता है दोनों का, तो 750 ग्राम है। दो वर्ष में भार कितना हुआ? दो गुना हो गया। छः वर्ष में कितना हो गया? 1260 ग्राम हो गया। और पंद्रह वर्ष सोलह वर्ष की उम्र में ये जो सिर या मस्तिष्क है उसका पूर्ण विकास हो जाता है और मस्तिष्क का भार कितना हो गया? बारह से बारह सौ से लेकर चौदह सौ ग्राम के बीच में रह जाता है। ये सिर तथा मस्तिष्क का है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं, आपको याद रखना है। हड्डियाँ देखो, नवजात में नवजात जो शिशु रहता है उसमें 270 हड्डियाँ हैं और किशोरावस्था में कितनी होगी? 206। शैशव अवस्था है उसमें छोटी होती हैं ये हड्डियाँ, 270 हड्डियाँ तो हैं लेकिन ये छोटी कोमल और लचीली होती हैं। फिर 270 कैसे, 270 से 206 कैसे हो गई ये? क्योंकि ये क्या हो जाती हैं, आपस में जॉइंट हो जाती हैं। जो छोटी और कोमल जो लचीली हड्डियाँ होती हैं वो आपस में जुड़ के मजबूत हड्डियों का निर्माण कर लेती हैं। तो आपस में विलोपन होने की वजह से कितनी रह गई? 206। तो किशोरावस्था में आ जाता है तो 206 और वह नवजात शिशु में कितनी रहती हैं? 270। उसी प्रकार से देखो दांत, आपने सुना होगा स्थायी दांत यानी दूधिया दांत और स्थायी दांत। तो दूध या दांत के बारे में देखते हैं कि छः माह में निकलते हैं, धीरे धीरे छः महीने का बच्चा हो जाता है तब धीरे धीरे बच्चे में क्या होते हैं, दांत निकलते हैं। और चार वर्ष की उम्र में सभी दांत यानी टोटल बीस दांत ही आते हैं बच्चे के, तो बीस दांत ये आ जाते हैं चार वर्ष की उम्र में। इन ये अस्थायी दांत होते हैं, दूधिया दांत भी इनको बोलते हैं। तो छः माह से निकलना शुरू होते हैं दूधिया दांत, और जो सबसे पहले जो नीचे के अगले दांत होते हैं वो निकलते हैं। और एक वर्ष में धीरे धीरे ये दांत आते हैं आठ, और चार वर्ष में कितने आ गए टोटल बीस दांत आ गए, इतने ही दांत निकलते हैं, इनको बोलते हैं अस्थायी दांत। पाँच वर्ष, पाँच से छः वर्ष में ये गिरकर स्थायी दांत के रूप में क्या आ जाते हैं, वापस आ जाते हैं। और बारह से तेरह वर्ष तक आते हैं। पाँच से छः वर्ष में एक गिरा, आपने देखा होगा एक गिरता है, फिर उसी की जगह पे दूसरा दांत आता है। जब नीचे थोड़ा दांत आएगा तभी ऊपर वाला दांत गिरता है। ये मान के चलें कि अगर नीचे दांत है तभी ऊपर वाला दांत आएगा, ना नीचे गिरेगा। तो ये पाँच से छः वर्ष की उम्र में, और ये निश्चित नहीं है कि पहले यही दांत गिरेगा, कोई सा भी दांत या अपने जो बच्चे रहते हैं उनके किसी भी प्रकार कोई सा भी दांत गिर सकता है। तो पाँच से लेके छः चार वर्ष तक तो सभी आ गए, पाँचवें वर्ष में वापस टूटने चालू होंगे। पाँच से लेके छः वर्ष में किसी बच्चे के पाँच में चालू होते हैं, किसी के छः वर्ष में चालू होते हैं। तो पाँच या छः वर्ष की उम्र में चालू होंगे और कंप्लीट आ जाएंगे। बारह से लेके तेरह वर्ष तक की उम्र उम्र में ये कंप्लीट दांत आ जाते हैं। और इसमें दांतों की संख्या कितनी होगी, सत्ताईस से लेके अट्ठाईस तक दांत बच्चे में आते हैं। विजडम टीथ यानी प्रज्ञा दंत, विजडम टीथ टीथ का दूसरा नाम क्या हो गया, इनको बोलते हैं प्रज्ञा दंत यानी अक्ल जाड़ भी। ये किशोरावस्था के अंत में या प्रौढ़ावस्था के प्रारंभ में आते हैं। तो ये नाम आपको अक्ल जाड़ के नाम से, आप तो इनको पता पढ़ाने के लिए मैंने आपको बताया कि विजडम टीथ बोलते हैं। विजडम क्या है, किशोरावस्था में बच्चा है या किशोर है वो क्या रहना चाहता है, आज़ाद रहना चाहता है। आज़ाद रहने के लिए उसके एक दांत भी आ जाता है। तो विजडम टीथ या प्रज्ञा दंत ये किशोरावस्था के तो अंत में आएगा और प्रौढ़ावस्था के प्रारंभ में आता है। धड़कन देखो किस प्रकार से चेंज होगी। जब बच्चा जन्म लेता है यानी वन मंथ का बच्चा रहता है, उसमें अगर हम धड़कन देखते हैं तो 140 प्रति मिनट रहती है। छः वर्ष की उम्र में देखो ये धीरे धीरे कम हुई, सौ प्रति मिनट रही, बारह वर्ष की उम्र में पिचासी प्रति मिनट रही और प्रौढ़ावस्था में आ गई बहत्तर प्रति मिनट। ये आपको ऐसे के ऐसे याद रखनी है, आता है इसमें से क्वेश्चन। शारीरिक अनुपात में देखो परिवर्तन किस प्रकार से होता है कि सिर है, सिर संपूर्ण लंबाई का कितना रहता है जन्म के समय एक बटे चार भाग। ये आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि सिर का संपूर्ण लंबाई से कितना भाग रहता है, एक बटे चार भाग रहता है। और किशोरावस्था का भी आपको याद रखना है कि सिर का भाग एक बटे आठ हो जाता है। संपूर्ण लंबाई का जब बच्चा जन्म लेता है तब कितना हुआ, एक बटे चार। किशोरावस्था में कितना हो गया, एक बटे आठ। उसी प्रकार से नर्वस सिस्टम में भी चेंज आते हैं, मस्कुलर सिस्टम में चेंज आते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम में चेंज आते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम में भी चेंज आते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी चेंज आते हैं। तो ये आपके कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ कि नर्वस सिस्टम में क्या क्या चेंज आते हैं। नर्वस सिस्टम तो सबसे पहले देखो पर्याप्त आकार में वृद्धि होती है जन्म के बाद वर्ष तक नवीन कोशिकाओं का क्या निर्माण होता है, लेकिन चार चार वर्ष के बाद स्नायु संस्थान से संबंधित विकास की प्रक्रिया धीमी होती चली जाती है। यानी कि जो नर्वस सिस्टम है उसमें चार वर्ष तक ही ज़्यादा डेवलपमेंट होता है, उसके बाद में धीरे धीरे उसमें डेवलपमेंट होता है। उसी प्रकार से मस्कुलर सिस्टम है, उसी प्रकार से डाइजेस्टिव सिस्टम है। आपने देखा होगा कि बच्चा धीरे धीरे खाता है, कम मात्रा में खाता है, लेकिन बार बार खाता है। उसमें किशोर बच्चा होता है, किशोर जो किशोर होता है उसकी उसका तो क्या होता है, आकार चेंज होता है पेट का, लेकिन छोटे बच्चे का आकार होता है वो पेट नली जो आकृति होती है उसकी थोड़ी छोटी होती है, इस वजह से उसको बार बार खिलाना पड़ता है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम बाद में उसका चेंज होने की वजह से किशोरावस्था और बाद बच्चे में चेंजेज आते हैं। उसी प्रकार से देखो शारीरिक वृद्धि और विकास को कौन से कारक प्रभावित करते हैं, तो प्रभावित करने वाले कारक की किस प्रकार से वृद्धि रुक भी सकती है, किसी की ज़्यादा वृद्धि होती है, किसी का कम वृद्धि होती है, जबकि वातावरण उसको एक सा मिलता है। तो उसमें देखो क्या क्या प्रभाव करते हैं। एक साथ कई बच्चों को, यानी कि अगर आप ट्विंस पैदा हुए हैं तो ट्विंस अगर एक तो अकेला ही बच्चा पैदा हुआ तो उसको पेट में क्या मिलेगा, संपूर्ण पोषण मिलेगा। लेकिन उसमें क्या हुआ, इसमें क्या है, एक साथ कई बच्चों का जन्म हुआ तो पोषण का क्या हुआ, डिवाइडेशन हो गया, तो बच्चे की शारीरिक वृद्धि और विकास क्या करेगा, प्रभावित करेगा। बच्चा का जब जन्म होता है तो माता का स्वास्थ्य कैसा कैसा ये भी डिपेंड करता है। उसी प्रकार बच्चे का शारीरिक विकास और वृद्धि प्रभावित करती है। बच्चे को कैसा पोषण मिल रहा मिला है, माता जब गर्भावस्था में जब उसके पेट में बच्चा था तब उसको किस प्रकार की पोषक सामग्री मिलती है, ये ये मैटर करता है। जन्म के समय यानी बच्चा बच्चा नॉर्मल हुआ, सिजेरियन हुआ, ये मैटर करता है। माता तथा शिशु की देखभाल पोस्ट इसको बोलते हैं माता तथा शिशु की देखभाल, यानी कि जब वो बच्चा जन्म ले लेता है उसके वन या टू मंथ ज़्यादा मैटर करते हैं। उन टाइम में बच्चे और माता की देखभाल किस प्रकार से की गई वो शारीरिक वृद्धि और विकास को प्रभावित करते हैं। ये शारीरिक विकास का प्रभावित करने वाले कार्य कार्य थे, कारण थे शारीरिक वृद्धि और विकास को। बाकी का हम पढ़ेंगे मानसिक विकास के बारे में अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you for watching my video.